Hello and welcome to NCERT zone. Crown objective को हम डिस्कस कर रहे हैं, शुरू से डिस्कस कर रहे हैं बाइलिंगुअल तरीके से, हिंदी और english दोनों में। इससे पहले हमने दो वीडियोस ऑलरेडी करे हैं, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो playlist में जा कर के देख लीजिए। हमने ये, अ, कोर्स जो है बिल्कुल फ्री में लॉन्च किया है। बाकी हमारे कोर्सेज पेड कोर्स चल रहे हैं, जैसे लूसेंट के, उसके अलावा GS pointer, N C E, N C E R T summary सार, Rakesh yadav सर का GS, bpsc, CDPO, इन सब के लिए हमारा पेड कोर्स चल रहा है। बट ये जो crown objective है ना, इसका हम फ्री कोर्स कर रहे हैं यूट्यूब पे। तो कुछ दिन पहले हमने इसको शुरू किया था दोनों तरीके से, हिंदी और english में। तो 1.1 और 1.2 चैप्टर हम कवर कर चुके हैं, the stone age और उसके अलावा सिंधु घाटी सभ्यता या फिर, अ, इंडस वैली सिविलाइजेशन हम कर चुके हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे the vedic culture की, vedic culture की बात करेंगे, वैदिक सभ्यता की बात करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। अगर आप आने वाले bpsc प्लस CDPO एग्जाम के लिए हमारा कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आप, अ, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उस नंबर पे कॉल या मैसेज करके पता कर सकते हैं, ठीक है। 15 तारीख से पहले अगर आप कोर्स को लेते हैं, देखिए 10 तारीख से पहले लेते हैं तो ये कोर्स आपको 1199 में पड़ रहा है। 10 से 15 के बीच में अगर आप लेंगे तो ये कोर्स आपको फिर पड़ेगा 1499 का, और उसके बाद लेंगे तो ये कोर्स आपको लग जाएगा वन ट्रिपल नाइन में। तो जल्दी करिए और एनरोल कर लीजिए अपने आप को, काफ़ी लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है। चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, the epithet Purandar is used for which god. किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो ये प्रयोग हुआ है इंद्र भगवान के लिए, ठीक है। इंद्र के लिए पुरंदर शब्द का इस्तेमाल किया गया है। कहाँ पे? आ, ब-, ऋग्वेद में। पुरंदर किसे कहते हैं? जो किलों को जीत लेता है, ठीक है, उसे पुरंदर कहते हैं। बात करें सेकंड की, सेकंड क्वेश्चन है, the word wish has been used in Rigveda. Wish जो वर्ड है ये कितनी बार यूज किया गया है, अ, ऋग्वेद में? देखिए ऋग्वेद में जो, अ, विश है, विश का मतलब क्या है? ये ग्राम, ग्राम से बड़ा होता था और कुल से छोटा होता था, यानी बीच में होता था। ग्राम, अ, फिर विश, फिर कुल, इस तरीके से। तो ऋग्वेद में विश वर्ड का जो इस्तेमाल किया गया है ये 170 टाइम्स किया गया है, 170 बार किया गया है। बात करें, अ, थर्ड क्वेश्चन की, तो the word Aryan denotes. Aryan शब्द का मतलब क्या है? तो आर्यन शब्द का मतलब है अ सुपीरियर क्लैन, श्रेष्ठ वंश को आर्यन कहा जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है, in classical Sanskrit the word Aryan means. Classical Sanskrit में जो वर्ड है आर्यन, इसका फिर से मतलब पूछ रहे हैं। तो देखिए अ नोबल मैन, लगभग सेम ही हो गया, हो गया। सुपीरियर क्लैन श्रेष्ठ वंश को भी कहते हैं, साथ ही साथ एक उत्तम व्यक्ति या अ नोबल मैन को आर्यन कहते, कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, which mandal of the Rigveda is wholly dedicated to Soma. देखिए सोम एक वृक्ष देवता थे, नेचर के देवता थे, इनकी पूजा करते थे वैदिक काल के लोग। तो कह रहे हैं कि जो ऋग्वेदा है इसका कौन सा मंडल सोम को स-, अ, समर्पित था? तो जैसे कि हमें पता है ऋग्वेद में 10 मंडल हैं टोटल, 10 मंडलाज हैं। तो इनमें से कौन सा, अ, समर्पित है सोम को। तो देखिए जो नाइन्थ मंडल है ना, नौवा मंडल, ये समर्पित है किसको? सोम को समर्पित है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, in which one of, uh, uh, which in which one Vedic culture is found the mention of moksha. मोक्ष जो है इसका मेंशन कहाँ पे मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है, लेटर संहिताज में मिलता है, ब्राह्मणा में मिलता है या उपनिषद में मिलता है? तो ऋग्वेदा क्या है? वैदिक है, वे-, अ, वैदिक को इस, अ, वेदों को ही संहिताज भी कहते हैं। ब्राह्मणा है ये एक्सप्लेन करता है वेदों को, और उपनिषद में एक अलग फिलोसॉफिकल स्टोरीज होती है। तो इनमें से कौन कहाँ पे मोक्ष का, अ, किस में मोक्ष जो है वो मेंशन की चर्चा मिलती है या मोक्ष मेंशन किया गया है? तो इनमें से उपनिषद जो है ना, उपनिषद में मोक्ष का चर्चा किया गया है, मोक्ष का मेंशन मिलता है। नेक्स्ट है धर्म एंड रित। रित एक तरीके से अगर हम इसको ठीक से बोले तो रीति, रीति भी कह सकते हैं, जैसे रिवाज होता है। तो धर्म एंड रित depicts a central idea of earliest Vedic civilization. अगर हम पहले के vedic culture की बात करें, पहले की, अ, वैदिक सभ्यता की बात करें, तो उसमें जो धर्म और रित थे ना, ये एक तरीके से हम कह सकते हैं कि उस टाइम की सेंट्रल आइडिया को दिखाते थे ये। इसी पर ये पूरा का पूरा सभ्यता, अ, अ, रिलाई करता था, इन्हीं के आसपास घूमता था, धर्म और रित के आसपास। तो कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट, अ, है जो इस कॉन्टेक्स्ट में, इस संदर्भ में क्या करता है, अ, सही है। तो पहला है धर्म was concept of a person's responsibilities and personal duties towards oneself and others. धर्म किसी व्यक्ति के दायित्व यानी कि उसके रिस्पॉन्सिबिलिटी को अपने लिए तथा दूसरों के लिए जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, उसके क-, कर्तव्य, अ, को दिखा, मतलब बताता है। धर्म की बात करें तो कि धर्म है, मेरा धर्म है, जैसे हमारा धर्म है अपनी खुद की रक्षा करना, किसी और की रक्षा करना, हमारा धर्म है गरीबों को खाना खिलाना, हमारा धर्म है जानवरों को, अ, ब-, खाद की देखभाल करना, वगैरह वगैरह। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी को डिपिक्ट करता है। वहीं पे बात करें रित की, तो रित was basically a moral code that ran the creation and activities of all elements included in it. तो रित जो है एक, एक कह सकते हैं कि मोरल वैल्यू को दिखाता है, नैतिक विधान था जो कि जो दुनिया में है ना, उसमें अंतर, अ, दुनिया में जितने भी लोग हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं, उनके एक्टिविटीज़ पे, अ, पे डिपेंड करती है। यानी कि आपका कुछ मॉरल ड्यूटी है उसको रित दिखाता था, आपकी रीति ये होनी चाहिए, आपका धर्म ये होना चाहिए। तो इन दोनों, तो कह रहे हैं कि इनमें से कौन सा सही है, तो दोनों के दोनों ना ये वैदिक सहित, अ, अगर हम बात करें वैदिक सभ्यता की तो उसके रिगार्डिंग ये दोनों सही है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे, यानी कि निशाका के नाम से किसे जाना जाता था? तो जो पहले स्वर्ण आभूषण होते थे ना, यानी कि गोल्ड के ऑर्नामेंट्स होते थे, उनको निशाका के नाम से जाना जाता था। ठीक है, उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन है, which of the following river has been addressed in as Matetma, देवितमा एंड नदितमा। तो मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा के नाम से किस नदी को ऋग्वेद में किस नदी को इस नाम, इन नामों से पुकारा गया है? तो सरस्वती रिवर को इन नामों से पुकारा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आ चुका है, तो याद रखिएगा। सरस्वती को मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा के नाम से जाना गया है, ठीक है। बात करें आयुर्वेदा, जिसे लाइफ, साइंस ऑफ लाइफ भी कहा जाता है, तो इसका जिक्र, इसका मेंशन कौन से वेदा में किया गया है? ठीक है, आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में मिलता है? तो इसका सर्वप्रथम उल्लेख जो मिलता है वो ऋग्वेदा में मिलता है। कहाँ पे? ऋग्वेदा में मिलता है। बात करें प्रतिलोम मैरिज, प्रतिलोम का मतलब होता है उल्टा, ठीक है। प्रतिलोम मैरिज का क्या मतलब था? तो जब वैदिक काल में एक हायर वर्ण, पहले देखिए वर्णों में विभक्त थी समाज, उसी टाइम पे विभक्त, विभक्त किया गया था वर्णों में, चार वर्णों में विभाजित किया गया था, ठीक है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो जब कोई हायर वर्ण की महिला, जो उच्च जाति की महिला है, वो लोअर वर्ण के आदमी से, पुरुष से विवाह कर लेती थी, तो इसे कहा जाता था प्रतिलोम विवाह, यानी कि उल्टा विवाह। मतलब ऐसा अलाउड था नहीं, बट ऐसा कर लेती थी तो कहते थे, क्या थे इसको, प्रतिलोम मैरिज कहते थे। क्लियर है ना? नेक्स्ट है the word adhivas of the Aryan period meant. तो ऐसे कपड़े, ऐसे कपड़े जो लोग क्या करते थे, जो लोग कमर के ऊपर पहनते थे, कमर के ऊपर यानी कि the cloth worn above the waist, इन्हें कहा जाता था अधिवास। जो कमर के ऊपर पहना जाता था ना, उन्हें कहा जाता था अधिवास, ठीक है। थर्टींथ क्वेश्चन है, with reference to the difference between the culture of Rigvedic Aryans and Indus Valley people, which of the following statement is are correct? अगर हम बात करें ऋग्वैदिक सभ्यता, ऋग, ऋग्वैदिक आर्यंस की और इंडस वैली सिविलाइजेशन के जो लोग हैं उनकी, तो डिफरेंस के आधार पे इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है Rigvedic Aryans used to coat of mail and helmet in warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using. यानी कि ऋग्वैदिक काल के लोग वॉरफेयर यानी कि जब युद्ध करते थे ना अपने ज़मीन के लिए, या यानी कि ज़्यादातर लड़ाई तो, तो किस लिए होती थी, गाय के लिए होती थी। तो जब इन चीज़ों के लिए लड़ाई होती थी आर्यन सभ्यता के, आ, मतलब ऋग्वैदिक सभ्यता के टाइम पे, तो वो हेलमेट का प्रयोग करते थे, कोट का प्रयोग करते थे, यानी कि युद्ध, युद्धों के लिए उनके पास अलग कपड़े थे, हेलमेट थे, इनका उपयोग ये करते थे। जबकि बात करें इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों की, तो ऐसा कुछ एविडेंस उन नहीं मिलता है कि वो लोग इसका उपयोग करते थे। तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है, पहला ऑप्शन तो बिल्कुल सही है। सेकंड ऑप्शन में कह रहा है Rigvedic Aryans know gold, silver and copper, whereas the Indus valley, valley people know only copper and iron. तो ये तो बिल्कुल गलत है। कॉपर तो पता था इंडस वैली के लोगों को, बट आयरन का कोई जिक्र नहीं, आयरन का पता नहीं था उनको। ये तो स्टेटमेंट वैसे ही गलत हो गया। बात करें थर्ड स्टेटमेंट की, Rigvedic Aryans had domesticated the horse, whereas there is no evidence of Indus Valley people having been aware of this animal. तो ये भी बिल्कुल सही है। ऋग्वैदिक आर्यंस हॉर्स का वो करते थे, मतलब देखिए वो लोग अश्वमेध, अश्वमेध यज्ञ ही करते थे जिसमें हॉर्स को छोड़ दिया जाता था घूमने के लिए, जहाँ पे वो घूमते थे आ, तो अगर जिस राज्य से होकर भी वो गुजरते थी, गुजरता था घोड़ा, अगर उस राज्य के राजा ने उसको जाने दिया, मान लीजिए वो राजा उसको नहीं रोकता था, इसका मतलब वो ये कहता था कि चलिए हमने आपका जो है ना, आपकी सुपीरियोरिटी स्वीकार कर लिया है, हम आपके अंडर में काम करेंगे, और ऐसे राजाओं को अश्वमेध यज्ञ में बुलाया जाता था। जबकि जो राजा उ-, उस घोड़े को रोक लिया, रोक लेता था उसे युद्ध करना पड़ता था राजा से, और, अ, नहीं जीतने पर क्या होता था, उसे गुलाम बना लिया जाता था। तो ये था, तो घोड़े का तो है, ऋग्वैदिक आर्यंस घोड़े से परिचित थे, बिल्कुल डोमेस्टिकेट करते थे उसे, जबकि, अ, इंडस वैली पीपल का ऐसा कुछ साक्ष्य नहीं मिलता है। तो वन एंड थ्री बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा देखिए थोड़ा सा फर्क है हिंदी और english वाले में। हिंदी में, हिंदी में कुछ कुछ क्वेश्चंस ना अलग दे दिए हैं, जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन अलग दे दिया, क्या अलग दे दिया, ये वाला थर्टीन का क्वेश्चन अलग दे दिया। कह रहा है कि निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई थी। तो आर्य मृदभांड पॉटरी का उपयोग करते थे, आभूषण का भी करते थे, बढ़ईगिरी का करते थे, जबकि लुहारगिरी का काम वो नहीं करते थे। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, by which name was the Mahabharata originally known. Mahabharata को ओरिजिनली मुख्यतः मूलतः किस नाम से जाना जाता था? तो इसे जाना जाता था जय संहिता के नाम से। किससे? जय संहिता के नाम से। नेक्स्ट है द नंबर ऑफ पुराणाज इज, पुराणों की संख्या कितनी है? तो अट्ठारह पुराण है। नेक्स्ट है the period from 800 to 600 BC belongs to which age. तो आठ से आठ सौ से छह सौ बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट का जो टाइम है ना, ये बिलोंग करता है ब्राह्मणा एज से, द ब्राह्मण एज यानी कि ब्राह्मण युग से। नेक्स्ट है the original script of Rigveda was, Rigveda जो लिखी हुई थी ओरिजिनली इस, इसका स्क्रिप्ट क्या था, लिपि कौन सी थी? तो इसकी ओरिजिनल लिपि थी महा, ब्राह्मी लिपि। कौन सी लिपि थी? ब्राह्मी लिपि। नेक्स्ट है which of the following was the officiating priest of Rigveda. देखिए ऋग्वेदा को मतलब हर वेदा के लिए ना अलग-अलग, अ, ऑफिशिएटिंग प्रीस्ट होते थे, जो कि क्या करते थे, उस वेदा को पढ़ते थे, पढ़ के समझाते थे लोगों को, सुनाते थे। तो जो ऋग्वेदा के प्रीस्ट थे ना, उस, उसको कहते थे होत्री। क्या कहते हैं? होत्री कहते थे। नेक्स्ट है in Vedic age which of the following cereals was called godhum. इनमें से किसको गोधूम कहा जाता है? तो देखिए गोधूम गेहूं, ठीक है, गेहूं, वेट अ सेकेंड, गेहूं पेन ठीक से नहीं चल रहा है, वेट वेट वेट, गेहूं को कहते थे, तो क्या हो जाएगा? वीट। नेक्स्ट है which which is the earliest Veda. Earliest Veda सबसे पुराने वेद की बात करें तो ऋग्वेद है। Which of the following Smritis are the earliest, इसमें से कौन सी स्मृति अर्लीस्ट है? तो मनु स्मृति सबसे पुरानी स्मृति है। नेक्स्ट है कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इनमें से स्टेटमेंट को पढ़िए तो कह रहा है पहला the Rigvedic gods were mostly male, बिल्कुल सही है। जो पैट्रियार्कल सोसाइटी थी उस टाइम पे, जो भगवान थे ना वो ज़्यादातर ऋग्वैदिक जो गॉड्स थे वो मोस्टली मेल ही थे, तो पहले पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। सेकंड है Rigveda mentions thirty three gods who were divided into three categories, बिल्कुल सही ऑप्शन है। तैंतीस भगवान को तीन अलग अलग क्या किया था, अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया था। थर्ड ऑप्शन है 250 Rigvedic hymns were devoted to Indra और पुरंदर, तो बिल्कुल सही, 250 ऋग्वैदिक हिम्स डिवोटेड थे इंद्र या फिर जिन्हें पुरंदर भी कहा कहा जाता है। तो वन टू एंड थ्री ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन हिंदी में थोड़ा सा अलग है। हिंदी में कह रहा है कि किस वेद को किस वेद में सभा को नरिष्ट कहा गया है, क्योंकि नरों की प्रधानता होती थी सभाओं में, तो अर्थ अथर्ववेद को अथर्ववेद में सभा को नरिष्ट कहा गया है। बात करते हैं आगे के क्वेश्चंस की। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है लिस्ट वन को लिस्ट टू से मिलाना है। तो देखिए अगर हम बात करें वेदों की, तो वेदों के कुछ ब्राह्मणाज होते थे। अभी ब्राह्मणा क्या कोई इंसान होता था? तो नहीं, ब्राह्मण कोई इंसान नहीं होता था, बल्कि आ, आ, एक स्क्रिप्ट ही होती थी, ब्राह्मणा एक बुक ही होती थी जिसमें एक्सप्लेनेशन होता था उन वेद, वेदास का। तो हर एक वेदा के अलग अलग ब्राह्मणास थे। जैसे ऋग्वेदा को समझाने के लिए जो ब्राह्मणास थे उनमें ऐत्रेय ब्राह्मणा थे, कौशितकी या फिर जिन्हें शांख्यना ब्राह्मणा कहते हैं ये भी थे। तो दो ब्राह्मणास थे ऋग्वेद के। तो बात करते हैं, मिलाते हैं। ऋग्वेदा के जो ब्राह्मण का नाम है वो ऐत्रेय है, ठीक है। उसके बाद बात करें सामवेद, सामवेद के जो ब्राह्मण है उनका नाम था पंचविश, मतलब उस बुक का नाम था पंचविश। अथर्ववेद का जो था वो था गोपथ। बात करें यजुर्वेद का तो था शतपथ ब्राह्मणा। तो इस तरीके से क्या हो गया, सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा इसका बिल्कुल, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है Trayi is the name of, Trayi किसका नाम है? तो देखिए वेद त्रयी या फिर त्रयी कहा जाता था। तो ये जो तीन वेदास है ना, इनको जो शुरू के तीन वे, वेदास थे इनको त्रयी कहा गया, ठीक है। तो इस त्रयी या फिर वैद त्रयी में जो शुरू के तीन ग्रंथ थे, तीन वेद थे, वे कौन कौन से थे? तो इनमें से एक तो था ऋग्वेद, एक था सामवेद, ठीक है। कौन कौन से थे? एक थे ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, ठीक है, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद शामिल है। बात करते हैं ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, which of the four customs became current in the later Vedic age. Later Vedic age में या फिर जिसे वेदोत्तर काल कहते हैं, इनमें से कौन से चार प्रथाएं जो है वो, वो हो गई, मतलब कस्टम में आ गई। उनमें से एक तो हो गया आपका ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थाश्रम, फिर वानप्रस्थ और फिर संन्यास। और ये जो क्रम है ना, ये क्रम पूछ दिया जाता है एग्जाम्स में कि भाई सही क्रम क्या होगा इनमें से। तो सबसे पहले होगा ब्रह्मचर्य, जिनमें बिल्कुल ब्रह्मचर्य का पालन करके आपको पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देना होता है, वेदों की, वेदों की नॉलेज लेनी होती थी। फिर गृहस्थाश्रम होता था, शादी वादी करने होते थे। फिर शादी से करने के बाद वनप्रस्थ आदमी वनों की ओर स्थान करता था, मतलब सोशल सर्विस के लिए निकलता था और फिर संन्यासी बन जाता था बिल्कुल तरीके से। तो ये चार, आ, चार स्टेज थे उस टाइम के लाइफ के, हम ऐसा कह सकते हैं, आ, वेदों में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which agricultural produce has the term yav been used in the Rigveda. Rigveda में यव शब्द का जो प्रयोग है वो किस कृषि उत्पाद के लिए किया जाता था? तो जौ के लिए या बार्ली के लिए इस वर्ड का इस्तेमाल होता था। नेक्स्ट है, the book in which Purush Megh, Purushamedha has been mentioned. तो शतपथ ब्राह्मणा में, शतपथ ब्राह्मणा में किसका प्रयोग किया गया है? इस वर्ड का इस्तेमाल किया गया है शतपथ ब्राह्मणा में। और शतपथ ब्राह्मणा किस संहिता का ब्राह्मण था या किस वेद का ब्राह्मण था? तो ये यजुर्वेद का, अ, ब्राह्मण था शतपथ ब्राह्मण, ठीक है, तो इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट है, the largest number of hymns in the Rigveda is related to. सबसे ज्यादा जो मंत्राज है या हिम्स है वो किस देवता के लिए है ऋग्वेद में इस्तेमाल किया गया? तो इंद्र के लिए किया गया है, लगभग 250 हिम्स इनके, इनके लिए डिवोटेड है। उसके बाद है, which of the following was regarded on important valuable asset in the beginning of the Rigvedic age. Rigvedic age के बिगिनिंग में, मतलब उस शुरुआती ऋग्वेदिक एज में किस को वैल्यूएबल एसेट माना जाता था, महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति माना जाता था? तो देखिए जो लड़ाइयाँ होती थी काऊ के लिए होता था, काऊ को, अ, अघन्य माना जाता था, तो काफ़ी पूजा पाठ की जाती थी, गाय को बहुत मूल्यवान समझा जाता था, तो गाय आंसर हो जाएगा काऊ। नेक्स्ट है Vivaha Sukta, mentioning the earliest marriage sanctimony is founded in. जो प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला एक सूक्त है, विवाह सूक्त है, ये कहाँ पे, इसका मेंशन कहाँ पे पाया गया है? तो इसका मेंशन पाया गया है ऋग्वेद में, ठीक है। उसके बाद है the origin Indian the origin Indian music can be found in. जो इंडियन म्यूजिक है इसका जो ओरिजिन है ये कहाँ पे देखने को मिला है? तो जहाँ पे भी म्यूजिक से रिलेटेड प्रश्न आ जाए एग्जाम में तो आपको आंख बंद करके सामवेद को टिक करके आ जाना है, ठीक है। सामवेद म्यूजिक के बारे में बताता है। नेक्स्ट है what is the total number of sanskaras. देखिए संस्काराज है जैसे उपनयन संस्कार होता है, मुंडन संस्कार होता है, इस तरीके के टोटल कितने संस्कार बताए गए हैं? तो टोटल सिक्सटीन संस्कार बताए गए हैं, सोलह, ठीक है। जन्म लेने से मृत्यु तक कितने संस्कार बताए गए हैं वेदों में? तो सोलह संस्कार बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is regarded the god of war in the Rigveda. Rigveda में युद्ध का देवता किसे समझा गया है, किसे माना गया है? तो इंद्र को युद्ध का देवता माना गया है और कई एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट है according to the Hindu legend which snake presented itself as the rope for the Samudra Manthan. जब समुद्र मंथन हुआ, जहां से जब विष निकला तो विष न देवता पीना चाह रहे थे ना असुर पीना चाह रहे थे, तो किन्होंने पिया? महा महादेव ने पिया, ठीक है। इसीलिए कहते हैं जो अमृत पिया वो देव बन गया, बट जिसने विष पिया वो कहा क्या बन गया? महादेव बन गया। तो किस स्नेक ने, किस सांप ने अपना शरीर दिया था आ, मंथन के लिए? बोला था कि आप मुझे लपेट लीजिए एज अ रोप, रस्सी की तरह, और इससे सागर मंथन कर लीजिए। तो शेष नाग ने ये काम किया था। वही शेष नाग जिन पे कौन बैठते हैं, जिन पे जिन पे कौन लेटते हैं, तो विष्णु भगवान लेटते हैं। नेक्स्ट है, और इसी शेषनाग का अवतार माना गया है रामायण में किसको? लक्ष्मण को। बहुत गुस्सा आता है ना उन्हें। नेक्स्ट है द वैदिक एज सभा वॉज। वैदिक एज की जो सभा हुआ करती थी वो क्या हुआ करती थी? तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हुआ करती थी, जिस तरीके से अभी कैबिनेट है ना उसी तरीके से मंत्री परिषद हम हिंदी में बोल सकते हैं। वैदिक युगीन जो सभा थी वो मंत्री परिषद कहलाती थी। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन, हिंदी की अगर बात करें तो थोड़ा सा अलग है। इसमें कह रहे हैं कि ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो गोधन, बिल्कुल गायों को प्रमुख रूप माना गया है संपत्ति का। उसके बाद है अब fourteenth century BC inscription mentioning Vedic gods have been found in. Fourteenth century BC inscription में जो मेंशन मिला है वैदिक गॉड्स का, वो इंस्क्रिप्शन कहाँ से पाया गया है? तो उस इंस्क्रिप्शन को पाया गया है बोगस कोई से। कहाँ से? बोगस कोई से पाया गया है, याद कर रखिएगा। नेक्स्ट है the main means of livelihood of the Aryans in the ancient period. Aryans, Vedic सभ्यता में आर्यंस का जो मेन मीन्स था, जो प्रमुख साधन था जीविकोपार्जन का, लिवलीहुड का, कहाँ से वो कैसे खाते थे, कैसा अपना गुजर बसर करते थे, तो वो मेनली डिपेंडेंट थे एग्रीकल्चर पे, खेती करते थे, ठीक है, ग्रामीण सभ्यता थी वो। उसके बाद है मैच लिस्ट वन। अभी इनमें से कुछ नदियां हैं, उन नदियों का वैदिक नाम यहाँ पे दिया गया और उनका अभी का नाम दिया गया। तो कुभा किसे कहा जाता था? कुभा कहा जाता था काबुल को, वैदिक नाम है काबुल का कुभा। परुष्णी, परुष्णी किसका नाम है? तो रावी का वैदिक नाम है रावी का परुष्णी। सदानीरा गंडक को कहा गया है और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सदानीरा गंडक को कहा जाता है, ये याद रखिएगा, बिल्कुल रख लीजिएगा, बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है। सुतुद्री सतलज का पुराना नाम है, ठीक है, वैदिक योगीन नाम है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक समझ में आया होगा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the compilation of which of the following is based on Rigveda. निम्नलिखित में किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो आंसर तो इसका है सामवेद। सामवेद का जो संकलन है, का जो कंपाइलेशन है, वो बेस्ड है किस पे? ऋग्वेद पे है। और ऐसा क्यों कहा गया है? तो देखिए सामवेद में जो आ, जो हिम्स है उसकी संख्या लगभग 1800 कितनी है? 10 है, 1810 है, जिसमें से बहुत सारे ना रिपीटेशंस हैं। तो अगर रिपीटेशंस को हटा दिया जाए तो हिम्स की संख्या जो सामवेद में आती है वो आती है पंद्रह सौ उनचास, ठीक है, पंद्रह सौ उनचास। बट इस पंद्रह सौ उनचास में 75 को छोड़ दिया जाए तो बाकी जितने हैं ना ये सारे के सारे लिए गए हैं ऋग्वेदा से, इसीलिए इसे कहा गया है this is the compilation of Rigveda, ठीक है। तो सामवेदा को ही कंपाइलेशन ऑफ ऋग्वेदा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है ये समझ में आ गया। नेक्स्ट है later Vedic age is considered. Later Vedic age कहाँ से कहाँ तक काल को माना जाता है? तो थाउजेंड बीसी से सिक्स हंड्रेड बीसी तक के काल को, पीरियड को लेटर वैदिक एज माना गया है। सुलभ सूत्र रिलेटेड है मैथमेटिक्स से, ये हमें पता है। नेक्स्ट है गोपथ ब्राह्मणा। तो जैसे मैंने बताया हर आ, वेदों के कुछ ब्राह्मणा है, कुछ एक्सप्लेनेशंस है। तो गोपथ ब्राह्मणा जो है ये अथर्ववेदा का ब्राह्मण है। नेक्स्ट है यहाँ पे कुछ वेद, यहाँ पे वेदास दिए गए हैं और वेदास में क्या-क्या मेंशन उसके बारे में दिया गया है। तो अगर हम जो सबसे पहले हमें आता है इजी है वो कर लेते हैं। तो सामवेदा में म्यूजिक के बारे में है, तो ये तो इजी हो गया। बात करें ऋग्वेदा में तो ग्लोरी ऑफ गॉड के बारे में बताया गया है, ये भी है। अगर हम बात करें अथर्ववेदा की, तो अथर्ववेदा में ये रिलेटेड है मेडिसिन से और यजुर्वेदा रिलेटेड है रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस से। तो इस तरीके से सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main subject of the Upanishads are. Upanishad का मेन सब्जेक्ट, मुख्य विषय क्या था? तो उपनिषद में फिलोसफी थी, ठीक है, बी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is the correct order of the Vedic literature. Vedic literature, वैदिक साहित्य की अगर बात करें तो सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले आता है वैदिक संहिताज, उसके बाद उनके ब्राह्मणाज, फिर अरण्यक्याज, फिर उपनिषद। सो ये सही क्रम है, वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद। बात करें in the context of ancient Indian society, which of the following words does not belong to the class of the rest of three?
अगर बात करें इन चारों वर्ड्स की तो इनमें से कौन ऑड वन आउट हो जाएगा, मतलब एक वर्ग का नहीं है। तो कुल, वंश और गोत्र ये सारे डिफाइन करते थे इंसान के किसको, आइडेंटिटी को डिफाइन करते हैं वैदिक साहित्य के अकॉर्डिंग। जबकि बात करें ट्रेजरी की तो ट्रेजरी का मतलब होता है खजाना, तो ये ऑड वन आउट हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, सी। नेक्स्ट है who composed the Gayatri Mantra. Gayatri Mantra को कंपोज किया है विश्वामित्र ने। नेक्स्ट है who among the following was the most popular god of early Vedic Aryans. तो इंद्र सबसे पॉपुलर गॉड थे उस टाइम के। Which animal has been regarded अघन्य। अघन्य कहा गया है काऊ को, गाय को, यानी कि गाय को आप मार नहीं सकते, गाय की हत्या नहीं कर सकते, इसीलिए इनको अघन्य कहा गया है। Which the three are collectively called the Trayi. अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की त्रयी या वेद त्रयी की, तो वेद त्रयी कहा गया है ऋग्वेद को, यजुर्वेद को और सामवेद को, क्योंकि जो ये अर्लीस्ट वेद, वेद है, इसके बाद दो और ऐड हुए इसमें, अथर्व और, अ, अथर्ववेद इसमें ऐड हुआ था, और क्या ऐड हुआ था, अ, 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 अथर्व और, और क्या ऐड हुआ था, अरे कुछ ऐड नहीं हुआ था, सिर्फ अथर्व ऐड हुआ था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और इसके बाद ऐड हुआ था चौथा अथर्ववेद। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है बोगस कोई इज इंपॉर्टेंट. अभी हमने थोड़ी देर पहले बोगस कोई की बात करी क्योंकि इसमें इंस्क्रिप्शन मिला था यहाँ पे। तो ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ से जो इंस्क्रिप्शन मिला है उस पर नाम लिखा हुआ है, मेंशन किया हो गया है वैदिक गॉड्स और गॉडेस का, ठीक है। बी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the Purusha Sukta related with the varna system is originally found in. तो पुरुष सूक्ता कहाँ पे है, ऋग्वेद में है, दसवें मंडल में पुरुष सूक्ता है, उसी में वर्ण के बारे में बताया गया है। ऋग्वेदा क्या है, तो कलेक्शन ऑफ हिम्स है, यानी कि, अ, जो, अ, हिम्स है, मंत्राज है, इनके, इन, इसका कलेक्शन है। नेक्स्ट है in which Vedic text is the term varna found first. वर्ण कहाँ पे सबसे पहले, तो अभी तो हमने बात की ऋग्वेदा में पाया गया पुरुष सूक्त में। नेक्स्ट है where should the Vedic river Kubha located. Kubha पुराना नाम है, नया नाम क्या है अभी, काबुल है। तो काबुल अफगानिस्तान की राजधानी भी है, इससे आप याद रख सकते हैं कि काबुल अफगानिस्तान में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है there are, uh, dash hymns in the Rigveda. Rigveda में कितने हिम्स हैं, तो टोटल दस सौ अट्ठाईस सुक्ताज हैं, हिम्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट है the river must often described in the early Vedic literature. पुराने अगर वैदिक साहित्यों की बात करें तो सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है, तो सिंधु नदी यानी कि इंडस नदी का जिक्र सबसे ज्यादा बार आया है, मैक्सिमम टाइम्स। अगर आपसे एग्जाम में पूछे गंगा नदी का कितनी बार आया है, तो बस एक बार आया है, ठीक है। मैक्सिमम टाइम किसका आया है, तो इंडस का आया है, सिंधु का।
Who among the following was the Brahmavadini who composed some Vedic hymns? कौन सी ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? तो लोपामुद्रा वो ब्रह्मवादिनी थी, लोपामुद्रा। नेक्स्ट है, which of the four Vedas contain description of magical charm and vashikaran magical control? तो जादू, माया और वशीकरण वगैरह का वर्णन अथर्व वेदा में मिलता है आपको, ठीक है। नेक्स्ट है, which of the following rivers is identify as the Vedic Asikni river? Asikni river जो vedic culture साहित्य में थी उसका अभी अगर पहचान करें तो किस नदी के रूप में किया जाता है? तो चेनाब नदी के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट है, in the Rigvedic period the word nishka was used for ornaments. पुराने टाइम पे जो ऋग्वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग आभूषण के लिए होता था, तो बाद में इसका इस्तेमाल होने लगा किसके, किस सेंस में? तो कॉइन यानी कि सिक्कों के सेंस में इसका इस्तेमाल बाद में होने लगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, mention of which rivers in the Rigveda indicates the Aryans connection with Afghanistan. Aryans का जो आर्यों का संबंध था वो अफगानिस्तान के साथ था, ये किन नदियों के उल्लेख, ऋग्वेद में किन नदियों के उल्लेख से ये पता चलता है? तो कुभा और क्रमु जो नदी है ना, ये अफगानिस्तान की नदी है। कुभा का अभी नाम क्या है? काबुल, अफगानिस्तान की राजधानी भी काबुल है। तो इससे पता चलता है कि जो आर्य, आर्य थे उनका संबंध अफगानिस्तान से भी था। नेक्स्ट है, मैच आपको करना है इन वेदा से इनके जो फीचर्स है उसके साथ। तो ऋग्वेदा में क्या मिलता है? तो हिम्स और प्रेयर्स आपको मिलते हैं। यजुर्वेदा की अगर बात करें, अच्छा पहले इजी वाले कर लेते हैं। सामवेदा की अगर बात करें तो म्यूजिकल हिम्स इसमें मिलते हैं। अथर्ववेदा की बात करें तो अभी हमने बात की, क्या मिलता है? सोर्सरी एंड वशीकरण वगैरह मिलता है, स्रोत और वशीकरण। यजुर्वेदा में हिम्स एंड रिचुअल्स मिलते हैं। तो क्या हो जाएगा? एक का हो जाएगा चार, बी का क्या हो जाएगा? बी का दो, सी का सी का सी का वन एंड थ्री, तो four to one three answer हो जाएगा, four two one three A option सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है, to whom is the ninth mandala of Rigveda Samhita wholly dedicated. Rigveda का जो नौवां मंडल है ना वो किसको समर्पित है? तो सोम नामक एक पेय पदार्थ है और इस पेय पदार्थ के नाम पे एक देवता का भी नाम था सोमदेव, तो इनको समर्पित है ऋग्वेद का नौवां मंडल। नेक्स्ट है, Ashwapati the king of Upanishad period was the ruler of. Ashwapati जो उपनिषद पीरियड के, उपनिषद काल के एक राजा थे, आपसे पूछ रहे कि ये कौन, कहाँ के राजा थे? तो ये थे कैकई के, कैकई के ये राजा थे, कैकई नरेश थे अश्वपति। नेक्स्ट है, in which Veda has Sabha and Samiti been called two daughters of Prajapati. Prajapati की दो पुत्रियाँ बताई गई हैं वेदा में, सभा और समिति, ये दोनों प्रजापति की पुत्रियाँ हैं। तो ये कहाँ पे बताया गया, कौन से वेद में बताया गया? तो अथर्व वेद में ये बताया गया, ये मेंशन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the people in the Rigvedic age believed mainly in, जो ऋग्वैदिक एज के लोग थे वो किसमें विश्वास रखते थे? तो विश्वास रखते थे सेक्रीफाइस एंड रिचुअल्स में, ठीक है, सेक्रीफाइस करते थे, अश्वमेध वगैरह भी करते थे। नेक्स्ट है Nishka was the ornaments of the, of which body part in the Rigvedic age. Nishka नाम का जो ऑर्नामेंट था ये कौन से बॉडी पार्ट पे पहनने के लिए बनाया जाता था? तो ये नेक में पहनने के लिए बनाया जाता था, गर्दन में पहनते थे इसको। नेक्स्ट है the popular system of government prevalent in Rigvedic was. Rigvedic period में किस तरीके का गवर्नमेंट था? क्या तब ऑटोक्रेसी थी? नहीं। डेमोक्रेसी थी? नहीं। रिपब्लिक था? बिल्कुल नहीं। क्या था? हेरिडेटरी मोनार्की थी, यानी कि आ, राजा का बेटा राजा बनता था, राजा वो नहीं बनता था जो असली हकदार होता था, ठीक है, तो हेरिडेटरी मोनार्की हो जाएगा। नेक्स्ट है आ, सर्गा, प्रतिसर्गा, वंश और मनवंतर और उसके बाद वंशानुचरित, ये किसके संकेतक है? तो ये सारे संकेतक है किसके? पुराणों के संकेतक है, द पुराणाज, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है there are similarities between Avesta and Rigveda. Rigveda और अवेस्ता में काफी सिमिलैरिटी है। तो ऋग्वेदा तो भाई इंडिया से बिलोंग करता है, अवेस्ता कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो अवेस्ता बिलोंग करता है ईरान से। कहाँ से? ईरान से। नेक्स्ट है द ऋग्वैदिक रिलीजन वाज, ऋग्वैदिक का रिलीजन कैसा था? तो वो था पॉलीथिस्टिक। पॉलीथिस्टिक का मतलब क्या था? बहुदेववादी, बहुत सारे देवताओं को माना जाता था तब। क्या मोनोथिस्टिक था? नहीं, एक देवता थोड़े न थे। नॉन ड्यूअलिस्टिक, अद्वैतावाद भी नहीं था, तो कैसा था? पॉलीथिस्टिक था, बहुदेववादी था, सब अपनी अपने देवताओं की पूजा करते थे, बहुत सारे देवता थे तब। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how many Vedangas are there. तो वेदांगों की अगर हम बात करें तो वेदांगों की टोटल संख्या है छः। अच्छा, वेदांग है क्या, सबसे पहले ये समझते हैं। तो वेदांग क्या है? वेद, वेदों को पढ़ने के लिए आपको जो वेदांग है ना उसको पढ़ना ज़रूरी है। तो वेद, वेदांग में क्या क्या चीज़ें दी गई है, जैसे छंद हो गया, मैट्रिक्स कहते हैं, जैसे ग्रामर हो गया। तो वेदों को पढ़ने के लिए वेदांगों को पढ़ना ज़रूरी है। जब तक वेदांग आप पढ़ेंगे नहीं, वेदों, वेद आप पढ़ नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे, ठीक। तो वेदांगों की संख्या अगर हम बोले तो छः वेदांगों की संख्या है। बात करते हैं सेवेंटी सेवन क्वेश्चन की, which of the following inscription tells about the Aryans arrival. इनमें से कौन सा इंस्क्रिप्शन आर्यंस के अराइवल के बारे में बताता है? तो बोगस कोई हमने पढ़ा, बोगस कोई इंस्क्रिप्शन, इसमें जो है देवताओं की संख्या के बारे में भी हमें पता चला था और उनके नामों के बारे में भी पता चला था। तो बोगस कोई इंस्क्रिप्शन से अराइवल का पता चलता है। सेवेंटी एट्थ क्वेश्चन है the first use of word gotra. गोत्र का पहला प्रयोग कहाँ पे मिलता है? तो गोत्र का पहला प्रयोग हमें ऋग्वेद में ही मिलता है। नेक्स्ट है who among the following wrote about the original home of the Aryans. तो ये लिखते हैं बाल गंगाधर तिलक, ठीक। Which language was the Shrimad Bhagavad Gita written in, तो जो गीता लिखा हुआ है श्रीमद् भगवद गीता, ये संस्कृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है battle of ten kings is mentioned in, दस राजाओं का जो युद्ध का वर्णन किया गया ये सेवेंथ मंडल में किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है the religion of early Vedic Aryans mainly was, तो जो वैदिक अर्ली जो रिलीजन था वैदिक अर्ली आर्यंस का, वो क्या था? वो था एक तो नेचर वर्शिप था और डिवोशन था, यानी कि वो प्रकृति पूजा करते थे और डिवोशन करते थे, यजनाज करते थे, यज्ञ वगैरह करते थे। कुछ और क्वेश्चन बचे हैं आठ नौ मुश्किल से, उसके बाद हम कंप्लीट कर लेंगे इस वीडियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन है most Rigvedic hymns are dedicated to, तो सबसे ज़्यादा जो हिम्स है डेडिकेटेड वो इंद्र को है 250 के आसपास। नेक्स्ट है on the bank of which river was the famous war of ten kings, तो ये सातवें मंडल में इसका मेंशन है तो हमने पता कर लिया। तो कौन से नदी के तट पे ये लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था परुष्णी, जिसको अभी हम रावी नदी के नाम से जानते हैं, तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the rishi associated with king Videha Madhav mentioned in the Shatapatha Brahmana was, Shatapatha Brahmana में उल्लिखित राजा विदेह माधव से जो संबंधित ऋषि थे वो कौन थे? तो वो थे ऋषि गौतम राहुगन। नेक्स्ट है in which book is the Gayatri hymn found, तो गायत्री मंत्र कहाँ पे मिलता है? तो ऋग्वेदा में मिलता है, सिंपल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है iron gained prominence in which of the following. देखिए आयरन जो है लोहा, ये कब इसने प्रोमिनेंस गेन करना शुरू किया, कब ज़्यादा फेमस होने लगा? तो लेटर वैदिक एज में ये होने लग गया। वैदिक एज में तो ये नहीं हुआ, लेटर वैदिक एज में होने लग गया। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको वीवीआई मार्क करिए और इसको याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है Hota is the Vedic religion is related to, Hota का संबंध किससे है? तो ऋग्वेदा से होता का संबंध है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है the story of Satyakama Jabala, the challenges the blemish of being an unwedded mother is mentioned in. Satyakama Jabala की कथा जो कि एक अनब्याही माँ थी और उस लांछन को वो चुनौती देती है, तो इसका संबंध किस उपनिषद से है? तो इसका संबंध है छंदोग्य उपनिषद से। किसका? छंदोग्य उपनिषद से। तो यहाँ पे हमारा वीडियो क्या होता है, एंड होता है। हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया द वैदिक एज को, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो क्या करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करके बताएंगे, शेयर जरूर करेंगे जिस ग्रुप में भी है। उसके बाद सब्सक्राइब करेंगे चैनल को अगर चैनल पे नए हैं तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and take care. इसके अलावा हमारे कुछ कोर्सेज चल रहे हैं इंडिविजुअल, बात करें तो लूसेंट का ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव का कोर्स चल रहा है, उसके अलावा crown objectives का कोर्स चल रहा है। उसके बाद हम बात करें तो जीएस पॉइंटर और Rakesh yadav सर का जो जीएस है उसका भी कोर्स हमारे चैनल पे चल रहा है। तो अगर आपको लेना है डिस्क्रिप्शन में नंबर है, लिंक है WhatsApp का, telegram का, दोनों से जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर हमारा पेज है, जाकर लाइक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and take care.